India Post Payment Bank या फिर कहें तो IPPB, आप भी इसमें बैंक बैलेंस चेक करना चाहते हैं, mini statement निकालना चाहते हैं या फिर आप चेक नहीं कर पा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं उसके लिए, तो सारी चीज़ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। तो चलिए फर्स्ट स्टेप में आपको सिखाऊंगा रजिस्ट्रेशन कैसे करना है जिससे आप मिस कॉल से बैलेंस चेक कर पाएँ। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के डायलर में जाना है और यहाँ पे आपको एक नंबर डायल करना है। नंबर आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, इस तरीके से ये नंबर है eight four two four zero five four double nine four. Screen पर भी मैंने लगा दिया है। इस नंबर को अपनी BSNL की सिम से आपको डायल करना है जिससे आपका नंबर रजिस्टर्ड हो जाएगा। ठीक है, फिर आप मिस कॉल से चेक कर पाएंगे।
The number you have dialed is currently busy.
इस तरीके से आएगा। अब आपको यहाँ पे Cut कर देना है।
Please try later.
अब थोड़ा आप वेट करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे एक मैसेज दिख जाएगा इस तरीके का, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है you are already registered. अगर आपका रजिस्टर्ड होगा इस तरीके से आ जाएगा, अगर रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ क्लियर हो जाएगा रजिस्टर्ड। ठीक है, अब यहाँ पे आपको अपना बैलेंस चेक करना है। रजिस्टर्ड होने के बाद तो आपको एक और नंबर डायल करना होगा। नंबर वो इस प्रकार है। अब आप यहाँ देख पा रहे हैं मैंने यहाँ पे नंबर यहाँ पे डाला है डबल सेवन और डबल नाइन, ठीक है, zero double two five zero nine. ये आपको नंबर आप डायल करना है अपनी BSNL की सिम से, जिससे आप अच्छे से अपना बैंक बैलेंस चेक कर पाएंगे। अभी आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए। और यहाँ पे रिंग जाएगी, रिंग जाने के बाद ऑटोमेटिक कॉल कट हो जाएगी और बैलेंस चेक हो जाएगा। देखो पहली बार में कोई प्रॉब्लम आए,
Number you have dialed is currently busy. Please try later.
पहली बार में अगर नहीं लगे कॉल, कोई दिक्कत आए तो आपको फिर से ट्राई करना होगा। वैसे ही एक बार में काम हो जाता है। ठीक है, तो अभी आप देखेंगे मैं मैसेज वाले ऐप में जाऊंगा इस तरीके से और यहाँ पे अभी मैसेज आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि सर्विस थोड़ा ज़्यादा बिजी रहती हैं ये। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैसेज आ चुका है, ये देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है available balance is your account, account number डला होगा, डेट डली होगी, उसके बाद इसके बाद जितना ही बैलेंस होगा यहाँ शो हो जाएगा। जैसे मेरा यहाँ पे चौबीस, ठीक है, चौबीस रुपये अठारह पैसे है। ठीक है, तो यहाँ पे इस ऐप में जाके भी आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पे फर्स्ट वाले मैसेज में इस तरीके से। तो ये तो हो गया बैंक बैलेंस चेक करने का तरीका। अब बताता हूँ स्टेटमेंट कैसे निकालना है आपको। अब यहाँ पे आपको mini statement निकालना है, उसके लिए आपको अपने डायलर में जाना है इस तरीके से। अब यहाँ पे एक नंबर आपको डायल करना है एट फोर, ठीक है, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ two four zero, eight four two four zero two six, ठीक है, डबल एट सिक्स। ये नंबर आपको अपनी BSNL की सिम से ही डायल करना है, सॉरी BSNL की सिम से नहीं, अपने
डायल केला गेलेला नंबर अस्तित्वात नाही. कृपया डायल.
ठीक है, यहाँ पे mini statement के लिए ये अलाउ नहीं है। ठीक है, यहाँ पे मैंने एक नंबर और लगा दिया है, इससे आप करेंगे तो आपका mini statement भी निकल आएगा। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में लेता हूँ विदा। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइए कमेंट में। जय हिंद।